सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल जोलो इन्वेस्टिंग को और बेल आइकन को दबाइए रेगुलर अपडेट पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल जोलो इन्वेस्टिंग में। मैं हूं आपका दोस्त नरोत्तम दुबे। सर्वप्रथम आपको और आपके संपूर्ण परिवार को महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाई। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं anupam rasayan IPO के बारे में। तो anupam rasayan IPO की डिटेल के बारे में बात करेंगे और इस वीडियो में हम यह भी जानेंगे कि anupam rasayan कंपनी क्या बिजनेस करती है, इसका रेवेन्यू कहाँ से आता है और किन-किन देशों में इसका बिजनेस है। साथ ही साथ इस कंपनी के फाइनेंशियल को स्टडी करेंगे कि कंपनी में कितना रेवेन्यू आ रहा है और कितना इसको प्रॉफिट हो रहा है। और इस वीडियो के लास्ट में हम Grey Market में जो प्रीमियम चल रहा है अभी करंट में, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि अभी कितने रुपए जाना पर Grey Market में इसका प्रीमियम है, तो क्या हम Apply कर सकते हैं और Apply नहीं कर सकते। अपनी खुद की स्टडी के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा कि मेरा क्या व्यू है इस IPO के बारे में। So this video is going to be very important for retail investor who wants to apply for anupam rasayan IPO. So without wasting time, let's start the video. जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आपके सामने मैंने रसायन, anupam rasayan IPO की डिटेल लगा ली है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये IPO 12 मार्च से स्टार्ट हो रहा है। The IPO opening date is 12 March and IPO close कब हो जाएगा? 16 मार्च को क्लोज हो जाएगा। और इशू साइज कैसा है? ये बुक बिल्डिंग इशू साइज है और फेस वैल्यू इसकी कितनी है? प्रति शेयर की 10 रुपीज़ है। अब IPO size बहुत इंपॉर्टेंट होता है। IPO का साइज कितना है? साइज आप 500, साइज तो 570 रुपये है, 570 करोड़ है इसका। और IPO की अगर प्राइस की बात करें तो प्राइस है 555 रुपये मैक्सिमम और 553 रुपये मिनिमम। मतलब यानी कि आप 553 पे इस पे Apply भी कर सकते हो, 555 पे भी कर सकते हो, मैक्सिमम होगा। आपको कितना मार्केट लॉट रहेगा? 27 शेयर का एक, अ, आपको मार्केट लॉट इसका रहेगा। यानी कि आप इंडिविजुअली एक शेयर के लिए Apply नहीं कर सकते, आपको कम से कम 27 शेयर ही लेना पड़ेंगे। और, और अगर ये बात करें कि IPO का अलॉटमेंट कब तक हो जाएगा, वो 19 तारीख तक आपको IPO हो जाएगा। रिफंड जो आपका रुपये अगर आपको IPO मिलता नहीं है तो 22 मार्च तक आपका रिफंड हो जाएगा। और लिस्टिंग इसकी होना है 24 मार्च को। ओके, अब हम कंपनी के बारे में जानते हैं कि कंपनी करती क्या है और कहाँ से इसका रेवेन्यू आता है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, कंपनी कब इनकॉर्पोरेट हुई थी, स्टार्टिंग कब हुई थी, 1984 को स्टार्ट हुई थी। और कंपनी का काम क्या है, कंपनी वर्क क्या करती है, आप देख सकते हैं। कंपनी कॉटन सिंथेसिस और manufacturing of the speciality chemicals, या स्पेशलिटी केमिकल्स बनाती है और कॉटन सिंथेसिस के काम भी करती है। उसके लिए जो पिगमेंट वगैरह की ज़रूरत होती है उसको भी बनाती है। अभी हम डिटेल में भी समझेंगे इसको। और साथ में life science related speciality chemicals भी बनाती है, जो कि एग्रो केमिकल्स के रूप में यूज़ किए जाते हैं। एग्रो केमिकल्स माने खेती में भी इनके केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं, पर्सनल केयर में भी यूज़ किए जाते हैं और फार्मास्यूटिकल्स सेक्टर में भी यूज़ किए जाते हैं। यानी हम मान सकते हैं कि कंपनी का जो बिजनेस है वो काफ़ी डाइवर्सिफाई है। कंपनी केवल एक सेक्टर पर डिपेंड नहीं है, यहाँ पर इसका जो बिजनेस है काफ़ी अलग-अलग क्षेत्रों में है, जो काफ़ी एक अच्छा है। इसके साथ-साथ पिगमेंट के में भी काम करती है, डाइज में भी काम करती है और पॉलीमर, पॉलीमर होते हैं ना कपड़े वगैरह बनते हैं, उसमें भी इसके केमिकल्स उपयोग किए जाते हैं। सो ये कंपनी के लिए अच्छी बात होती है। कंपनी का बिजनेस जितना डाइवर्सिफाई रहता है उतना अच्छा रहता है। अब बात करते हैं इसके बिजनेस के बारे में। इसका बिजनेस कहाँ कहाँ पर है आप समझ सकते हैं। इसका ज़्यादातर बिजनेस विदेश से होता है। यूनाइटेड स्टेट्स में है, यूरोप में है, जापान में है और इंडिया में तो है ही। इसकी छः यूनिट हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे it has six manufacturing facility, छः इसकी यूनिट हैं। अब इसके कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ के बारे में बात करते हैं कि हमें इसमें क्यों करना चाहिए Apply. तो सबसे पहले देखिए इसका डाइवर्सिफाई कस्टमर बेस। इसका कस्टमर बेस कैसा है, डाइवर्सिफाई, मतलब यूरोप में भी है, जापान में भी है, भारत में भी काम कर रहे हैं, तो इसके कस्टमर बेस काफ़ी डाइवर्सिफाई है, जो कि कंपनी के लिए, अच्छी कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। दूसरी बात, इसकी जो strength located manufacturing facility, manufacturing जो फैसिलिटी है वो यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग कर ही रहे हैं। और तीसरी बात है इसका जो ट्रैक रिकॉर्ड वो काफ़ी अच्छा है। अभी मैं आपको फाइनेंशियल इस कंपनी के दिखाऊंगा, जिसके द्वारा आपको मालूम पड़ेगा कि हाँ इसका काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, अभी चल रहा है। तो कंपनी प्रमोटर देख सकते हैं, आनंद देसाई इसके कंपनी के प्रमोटर हैं, किरण देसाई, मोना देसाई, और उनकी इस कंपनी में लगभग पचहत्तर परसेंट समथिंग इनकी हिस्सेदारी है। आप, आप देखिए कंपनी के फाइनेंशियल, कंपनी के फाइनेंशियल देखते हैं तो आप जैसे कि आप देख पा रहे हैं टोटल एसेट की बात करता हूं मैं, एसेट, इनके एसेट 18 में, मार्च 18 में लगभग 10,000 करोड़ थे, उसके बाद 19 में 13,000 करोड़ और 20 में 20 मार्च में 16,000 करोड़ और उसके बाद आप अब दिसंबर में देखेंगे तो 19,000 करोड़, यानी हम मान सकते हैं कि इनके एसेट लगातार इंक्रीज होते जा रहे हैं, जो कि एक अच्छी चीज़ है कंपनी के लिए। टोटल टोटल रेवेन्यू देखते हैं, टोटल रेवेन्यू इनका क्या है। टोटल रेवेन्यू देखते हैं तो शुरुआत में 18 में तीन हज़ार चार सौ इक्यानवे करोड़, उसके बाद पाँच हज़ार से ज़्यादा करोड़, उसके बाद मार्च में पाँच हज़ार तीन सौ तिरानवे करोड़ और अभी दिसंबर में दिसंबर में पाँच हज़ार छः सौ इकतीस करोड़ इनका रेवेन्यू हो गया है, जो दर्शाता है कि इनका रेवेन्यू लगातार बढ़ता जा रहा है। और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें कि इनको कितनी कमाई हो रही है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है। तो 403 करोड़ पहले था उनका 18 में, 19 में 502, लगभग काफ़ी परसेंटेज, लगभग हम देख सकें तो 20% से ज़्यादा की इनकी जंप है। उसके बाद 519 करोड़ मार्च में और अभी 480 करोड़। तो प्रॉफिट थोड़ा सा कम हुआ है क्योंकि अभी कोरोना वायरस वगैरह थे इस चक्कर में, और ज़्यादा समय भी नहीं हुआ है। आप देखिए मार्च से लेके आप यहाँ अगर ये देखेंगे कि 480 करोड़ कम हो गया है, कम नहीं हुआ है। आप पीरियड देखिए ना, मार्च से लेके दिसंबर तक का, यानी आधी साल का ही लगभग पीरियड है, पूरा पीरियड होने दो, इसका जो प्रॉफिट है वो आपको ज़्यादा दिखाई देगा, डेफिनेटली दिखाई देगा। अब objective of the issue, issue का ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑब्जेक्टिव किस लिए रेज कर रहे हैं पैसा, ये कम से कम इनका अगर बात करें तो सात सौ साठ, सात सौ साठ रुपये, सात सौ साठ करोड़ रुपए रेज कर रहे हैं। किस लिए कर रहे हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। इनके पास डेट बहुत ज़्यादा है, कर्ज बहुत ज़्यादा हो। तो कंपनी का ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑब्जेक्टिव है अपने कर्ज को उतारना। आईपीओ का साइज 760 करोड़ रुपए का है, उसमें से अगर देखा जाए तो पाँच सौ छप्पन करोड़, पाँच सौ छप्पन, मैं बोल देता हूँ पाँच सौ छप्पन करोड़ इनका कर्ज है जो इनको कर्ज के रूप में उतारना है, और बाकी जो पैसा बचेगा उसको ये जनरल कॉरपोरेट पर्पज़ के लिए यूज़ करेंगे। ओके, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, आप सामने देख भी सकते हैं कि to make repayment of the repayment of the companies in indebtedness, company को अपना कर्ज उतारना है इसलिए कंपनी आईपीओ लेके आ रही है। ओके, सो अभी हम देखते हैं कि Grey Market में इसका प्रीमियम क्या चल रहा है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, Anupam Rasayan share trade at more than 45 premium in grey market ahead of the IPO, मतलब 45% प्रीमियम पर चल रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। इसका प्रीमियम मतलब लोगों में डिमांड है। ओके, तो आप देख सकते हैं लगभग दो सौ पचास रुपये ज़्यादा आपको अभी जो करंट में चल रहा है इसका Grey Market प्राइस वो चल रहा है। अब मैं बात करते हैं कि मैं इस आईपीओ के लिए Apply करने जा रहा हूं या नहीं। तो पर्सनली इस कंपनी जो स्पेशलिटी केमिकल्स के क्षेत्र में है तो इसका जो क्षेत्र है वो काफ़ी अच्छा है। सो मैं कम से कम एक लॉट या दो लॉट के लिए इसमें Apply ज़रूर करूँगा, क्योंकि अगर Grey Market में प्रीमियम जाना है तो उम्मीद करता हूँ कि 10 से 20% रिटर्न तो मुझे पहले ही दिन मिल जाएंगे। लेकिन मेरा इसमें कोई ओरिजिनल लॉन्ग टर्म के लिए नहीं रहेगा। अगर मुझे प्रॉफिट गेन होगा तो मैं then I will exit for booking book my profit. So आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। और आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।